हेलो नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, मैं हूं एम के फौजी और आप देख रहे हो गवर्नमेंट जॉब 2023 यूट्यूब चैनल। आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा वो 15 जॉब्स जो अक्टूबर और नवंबर माह के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाली। ये जॉब दोस्तों आठवीं, दसवीं, बारहवीं, ग्रेजुएट पास जो भी कैंडिडेट है उन सब के लिए बेनिफिटफुल रहने वाली हैं। ये देख लो वरना आप बहुत पछताओगे। इसके साथ ही मैं आपको बता देता हूँ इजी गवर्नमेंट जॉब के भी बारे में भी बताऊँगा, वो ऑफलाइन जॉब्स के बारे में, लेकिन वो वीडियो के लास्ट में। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। पहली वैकेंसी है इंटेलिजेंस ब्यूरो आईबी के अंतर्गत, जो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंतर्गत आती है। पोस्ट है 677। इसके अलावा पोस्ट इसके अंदर कौन कौन सी है, मल्टीटास्किंग और सिक्योरिटी असिस्टेंट की। एलिजिबिलिटी क्या क्या चाहिए, टेंथ पास चाहिए दोस्तों, और एज लिमिट कितनी होनी चाहिए, 18 से 27 साल। लास्ट डेट इसकी 13 नवंबर 2023 है। एप्लीकेशन फ़ीस इसकी साढ़े चार सौ टू पाँच सौ रुपये रखी गई है। सैलरी इसकी अट्ठाईस सौ अठारह हज़ार रुपये से लेकर दो लाख नौ हज़ार दो सौ रुपये पर मंथ दी जाएगी। तो दोस्तों इस वीडियो नंबर टू वैकेंसी है Eklavya model residential schools E M R S के अंतर्गत। इसके अंतर्गत वैकेंसी भरपूर है, चार हज़ार बासठ है। इसके अलावा दोस्तों ये बता देता हूँ कि ये प्रिंसिपल, पीजीटी, अकाउंटेंट और जूनियर सेक्रेटरीस्ट के पदों पर वैकेंसी। एलिजिबिलिटी क्या क्या चाहिए, टेंथ पास, बारहवीं पास और B com, B Ed, M S C, M com, जो भी इनके अंतर्गत अलग अलग रिक्वायरमेंट है। इसके ऊपर हमने अलग से वीडियो बना रखा है, आप वहां जाकर जरूर चेक कीजिएगा। इसके अलावा हॉस्टल वार्डन और पीजीटी टीचर्स की छः हज़ार दो सौ सॉरी तीन सौ उनतीस पदों पर वैकेंसी है, उसके ऊपर भी हमने अलग से वीडियो बना रखा है, आप वहाँ जाके चेक कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों इसके अंदर एलिजिबिलिटी क्या चाहिए, ग्रेजुएशन पास होना ज़रूरी है, अदरवाइज आप बीएड हो तो भी चलेगा। इसके अंतर्गत एज लिमिट 35 ईयर है। लास्ट डेट इसकी उनतीस उन्नीस अक्टूबर 2023 है। एप्लीकेशन फ़ीस इसमें पंद्रह सौ रुपये रखी गई है। अगली वैकेंसी है Sardar Vallabh Bhai national institute of technology Surat के अंतर्गत। इसके अंतर्गत बारह बारह जूनियर असिस्टेंट पदों पर वैकेंसी है। एलिजिबिलिटी ट्वेल्थ पास और टाइपिंग स्किल मांगी गई है। एज लिमिट इसमें ट्वेंटी सेवन ईयर्स है। लास्ट डेट छः नवंबर 2023 है। एप्ली फीस पाँच सौ रुपये रखी गई। सैलरी पाँच हज़ार दो सौ से बीस हज़ार रुपये तक है। अगली वैकेंसी है government institute of medical science G I M S Uttar Pradesh की। इसमें 255 स्टाफ नर्स की वैकेंसी। एलिजिबिलिटी की बात करें तो B S C nursing, B S C nursing in P G या जी एन एम डिप्लोमा होना चाहिए। एज लिमिट 21 से 40 साल के अंतर्गत आप आते हो तो इसके लिए आप आवेदन कर सकते हो। अप्लाई डेट इसके लिए अभी आया नहीं है, आने वाली है, जल्द ही आएगी। और इसके लिए सैलरी दोस्तों हाई क्लास है, चौवालीस हज़ार नौ सौ से एक लाख बयालीस हज़ार पर मंथ की सैलरी। तो इसके अंतर्गत चूकिएगा नहीं, जो भी अगर आपके पास डिप्लोमा है तो आप इसके अंतर्गत आवेदन कर सकते हैं। अगली वैकेंसी दोस्तों उत्तराखंड पब्लिक सर्विस कमीशन के अंतर्गत, इसमें एक हज़ार नाइन्टी सेवन जूनियर इंजीनियर के पदों पर वैकेंसी है। एलिजिबिलिटी इंजीनियरिंग डिप्लोमा मांगा गया है। एज लिमिट 18 से बयालीस साल है। लास्ट डेट दोस्तों तीन नवंबर 2023 है। एप्लीकेशन फ़ीस भी बाईस रुपये से एक सौ बहत्तर रुपये तक रखी गई। इनकी फ़ीस दोस्तों अलग अलग भी हो सकती है, एस सी एस टी के लिए तो फ्री भी हो सकती है, तो आपको जाके चेक करना पड़ेगा। सैलरी इसमें चौवालीस हज़ार नौ सौ से एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ रुपये रखी गई। वीडियो के लास्ट तक बने रहे क्योंकि दो ऑफलाइन जॉब के बारे में जरूर बताऊंगा, वो भी वीडियो के लास्ट में। नेक्स्ट वैकेंसी है National Institute of Technical Teachers Training and Research Institute के अंतर्गत। इसके अंतर्गत ट्वेंटी नाइन जॉब्स है जो M T S, personal assistant and junior system engineer के पदों पर आई है। एलिजिबिलिटी इसके अंतर्गत टेंथ पास, डिप्लोमा और ग्रेजुएशन के पदों पर वैकेंसी है। एज लिमिट की बात करें तो इसमें फोर्टी फाइव ईयर है। लास्ट डेट सत्रह नवंबर है। एप्लीकेशन फ़ीस सात सौ पचास रुपये हैं, जीरो रुपये से लेकर। सैलरी की इसमें अठारह हज़ार रुपये से लेकर एक लाख सतहत्तर हज़ार पाँच सौ रुपये तक है। इसके अलावा National Institute of Technical Teachers and Training Research की नेक्स्ट वैकेंसी है। इसके अंतर्गत सत्रह junior stenographer, electrician, overhead research assistant और स्क्रिप्ट राइटर, अकाउंट ऑफिसर के अंतर्गत वैकेंसी है। इसके अंतर्गत आपकी एलिजिबिलिटी क्या मांगी गई है, आईटीआई, डिप्लोमा और ग्रेजुएशन होनी ज़रूरी है। एज लिमिट कोई दिक्कत परेशानी नहीं रहेगी। लास्ट डेट बारह नवंबर दो हज़ार तेईस है। पे लेवल एक से छः तक अंतर अलग अलग आपको दिया जाएगा। नेक्स्ट वैकेंसी है इंडियन नेवी के अंतर्गत एज ए अफसर डायरेक्ट एंट्री हो रही है। पोस्ट कौन सी है, दो सौ बत्तीस general service, air traffic control, naval air operations. इसके अंतर्गत भी हमने वीडियो बना रखा है अलग से, आप अगर इंटरेस्टेड हो तो आप जाके जरूर चेक कीजिएगा, जिसमें पूरी डिटेल्स हमने सभी वैकेंसी की अलग अलग दे रखी है। इसके अंतर्गत हम आपको सारांश में बताएंगे कि पंद्रह वैकेंसियाँ कौन कौन सी है, इसके अलावा जो कौन सी ऑफलाइन जॉब्स है। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लग रहा हो तो सब्सक्राइब कीजिए और चैनल को लाइक ज़रूर कीजिए। इसकी लास्ट डेट ट्वेंटी नाइन October है। एप्लीकेशन फ़ीस नील रहने वाली है। सैलरी आपकी छप्पन हज़ार सौ रुपये से एक लाख दस हज़ार सात सौ रुपये तक दी जाएगी। ये जो शुरुआती सैलरी है वो दोस्तों छप्पन हज़ार है और लास्ट सैलरी एक लाख दस हज़ार सात सौ रुपये हैं। तो सैलरी भी आपकी जो तो ट्रेनिंग के अनुसार अलग अलग होती रहती है। नेक्स्ट वैकेंसी है Airport Authority of India Limited. इसके अंतर्गत एयर ट्रैफिक कंट्रोल की वैकेंसी है। एलिजिबिलिटी ग्रेजुएशन होना ज़रूरी है आपकी। अगर आप ग्रेजुएशन है या इंजीनियरिंग डिग्री आपके पास है तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। लास्ट डेट है एक नवंबर से तीस नवंबर तक आप आवेदन भर सकते हैं। एप्लीकेशन फ़ीस जीरो छः हज़ार रुपये रखी गई है। नेक्स्ट वैकेंसी है National Board of Examination in Medical Science, अठारह junior assistant stenographer, junior accountant, programmer, law officer के पदों पर वैकेंसी है। एलिजिबिलिटी ट्वेल्थ पास वालों के लिए भी वैकेंसी है, ग्रेजुएशन के लिए भी वैकेंसी और बीटेक के लिए भी वैकेंसी है। एज लिमिट क्या रखी गई है, इसके अंतर्गत एज लिमिट अठारह से पैंतीस साल रखी गई है।
लास्ट डेट 21 October 2023 है। सैलरी इसकी दो से 11 लेवल तक दी जाएगी, यानी अच्छी सैलरी दी जाएगी। अब नेक्स्ट वैकेंसी कौन सी है? Uttar Pradesh public service commission के अंतर्गत आई है, 411 रिव्यू अफसर के अंतर्गत असिस्टेंट रिव्यू अफसर और एलिजिबिलिटी क्या है ग्रेजुएशन के अंतर्गत। आप नेक्स्ट वीडियो में हमें सजेस्ट कर सकते हैं कि कौन से टॉपिक पे बनाए, जैसे आरपीएफ के अंतर्गत वैकेंसी आने वाली है तो क्या उस पर वीडियो बनाया जाए या नहीं बनाया जाए, आप ज़रूर बताएँ। सैलरी इसकी चौवालीस हज़ार नौ सौ से एक लाख इक्यावन हज़ार सौ रुपये रखी गई है। All India Institute of Medical Science AIIMS Bhopal के अंतर्गत वैकेंसी आई है। पोस्ट कितनी है? दो सौ तैंतीस। Junior scale steno DFO D DEO UDC stenographer रखी वैकेंसी है। Eligibility tenth pass, twelfth pass, ITI और ग्रेजुएशन है। एज लिमिट अठारह से फोर्टी फाइव ईयर है। अब अप्लाई डेट क्या है? छः October से तीस October तक आप इसके लिए एप्लीकेशन भर सकते हैं। एप्लीकेशन फ़ीस छः सौ से बारह सौ रुपये है। सैलरी आपकी एक से चार लेवल तक दी जा रही है। दोस्तों वीडियो को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और अनदर वैकेंसीज का जाकर प्ले लिस्ट में ज़रूर चेक कीजिए, क्योंकि हम हर दिन वीडियो अपलोड करते रहते हैं, तो आपके लिए वही बेनिफिटफुल रहने वाली है हमारी वैकेंसीज, क्योंकि यहाँ ऑथेंटिक वैकेंसी की जानकारी दी जाती है। नेक्स्ट वैकेंसी दो सौ बत्तीस, इसके अंतर्गत M B A, M S C, P G, C A, B E जो भी आपके पास डिग्री है आप उसके लिए आवेदन भर सकते हैं। एज लिमिट मैक्सिमम तीस साल होनी ज़रूरी है। लास्ट डेट अट्ठाईस October है। एप्लीकेशन फ़ीस इसमें ग्यारह सौ अस्सी रुपये हैं, जीरो रुपये से लेकर सैलरी चालीस हज़ार रुपये से लेकर एक लाख चालीस हज़ार रुपये रखी गई है। इसके अंतर्गत भारत इलेक्ट्रॉनिक्स के अंतर्गत अच्छी वैकेंसी है। Madhya Pradesh public service commission next vacancy state forest service examination post कौन सी है? One thirty nine assistant forest conservator and forest ranger की। एलिजिबिलिटी क्या है? Engineer and technical in degree होनी ज़रूरी है। आपके पास एज लिमिट बिटवीन इक्कीस से चालीस होनी चाहिए। एप्लीकेशन अप्लाई डेट चाहे आठ October से बारह दो नवंबर तक है। इसके लिए सैलरी आपकी छत्तीस हज़ार दो सौ रुपये से लेकर एक लाख सतहत्तर हज़ार रुपये दी जाएगी। नेक्स्ट वैकेंसी है high court of Chhattisgarh Bilaspur के अंतर्गत। इसके अंतर्गत कौन कौन सी पोस्ट है? One forty three assistant grade third की वैकेंसी है। इसके अंतर्गत आपको ग्रेजुएशन और कंप्यूटर का ज्ञान होना मांगा गया है। एज लिमिट इसमें मैक्सिमम आपकी तीस साल होनी चाहिए। लास्ट डेट इक्कीस October 2023 है। अप्लाई फीस नील रहने वाली है। सैलरी आपकी उन्नीस हज़ार पाँच सौ से बासठ हज़ार दो सौ है। नेक्स्ट वैकेंसी है एम्स कल्याणी वेस्ट बंगाल के अंतर्गत। पोस्ट है एक सौ बीस lower division clerk, stenographer, UDC, personal assistant के पदों पर है। कैशियर, लॉन्ड्री और सुपरवाइजर पर भी वैकेंसी है, लेकिन वहाँ पे कम है। एलिजिबिलिटी कितनी है? ट्वेल्थ पास हो तो आप भर दे सकते हो, और ज़्यादा जैसे स्टेनोग्राफर या पर्सनल असिस्टेंट के लिए डिप्लोमा मांगा गया है। एज लिमिट अठारह से पैंतीस, लास्ट डेट पाँच नवंबर रखी गई है। सैलरी लेवल कौन सा रहेगा? दो से सात रहेगा। नेक्स्ट वैकेंसी है एम्स जोधपुर के अंतर्गत। इसके अंतर्गत एक सौ पाँच D E O store keeper cum clerk की वैकेंसी है।
इसके अंतर्गत आपकी एलिजिबिलिटी क्या मांगी गई है दोस्तों? एलिजिबिलिटी ट्वेल्थ पास, ग्रेजुएशन और पीजी है। यानी आपके वहाँ से ट्वेल्थ पास लगा के आगे डेस्क कर रहे हैं, मतलब ट्वेल्थ पास के लिए भी ये वैकेंसी है। आप बिल्कुल भी घबराइए नहीं दोस्तों। लास्ट डेट छब्बीस नवंबर है। एप्लीकेशन फ़ीस चौबीस सौ से तीन हज़ार रुपये रखी गई है। सैलरी की बात अभी नहीं कही है, सैलरी की बात वो बोले नेक्स्ट में करेंगे। नेक्स्ट वैकेंसी है बिहार स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के अंतर्गत। दोस्तों इसके अंतर्गत बहुत सारी वैकेंसी, अगर आप इंटरेस्टेड हो ऑफलाइन जॉब में तो आप जाके ज़रूर चेक कीजिएगा। हमारा जॉब नोटिफिकेशन के अंतर्गत, इसके अंतर्गत आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट रहने वाला है। साथ ही इंटरेस्टेड हो और परमानेंट जॉब्स के बारे में तो आप हमारी प्लेलिस्ट में जाइए और इससे रिलेटेड हमारे बहुत सारे वैकेंसीज की इसके अंतर्गत डालते हैं ऑफलाइन जॉब्स के बारे में। तो आप जैसे ही बेल आइकन दबाओगे यूट्यूब को सब्सक्राइब करके आपके पास सबसे पहले वैकेंसी की अपडेट आएगी और आप उस फॉर्म को भर पाओगे। नेक्स्ट वैकेंसी के बारे में चर्चा कर रहे थे दोस्तों। इसमें ग्यारह हज़ार नाइन्टी एट पद है एलडीसी के, फिलेरिया इंस्पेक्टर के, assistant instructor, typing, revenue staff, panchayat सचिव पोस्ट। इसके अंतर्गत क्या मांगा गया है? इंटरमीडिएट होना ज़रूरी है, यानी ट्वेल्थ पास मांगी गई है। एज लिमिट अठारह से थर्टी सेवन ईयर्स है और फीमेल के लिए अठारह से चालीस साल रखी गई है। लास्ट डेट ग्यारह नवंबर 2023 है। एप्लीकेशन फ़ीस एक सौ पैंतीस रुपये से पाँच सौ चालीस रुपये है। नेक्स्ट वैकेंसी है Bihar police subordinate service commission के अंतर्गत, पोस्ट है बारह सौ पिचहत्तर। वहीं मेरे को याद आ गया दोस्तों, असम पुलिस के अंतर्गत भी वैकेंसी आई है, उसके ऊपर भी मैंने कल ही वीडियो बनाया, तो आप उसको भी ज़रूर चेक कीजिएगा। इसके अलावा दोस्तों बता देता हूँ कि अप्लाई डेट क्या है, पाँच October 2023 है और लास्ट एप्लीकेशन फ़ीस क्या है, चार सौ से सात सौ रुपये। इसके अलावा दोस्तों एक ऑफलाइन वैकेंसी के बारे में बता रहा था, वो ऑफलाइन वैकेंसी है बोधगया मंदिर प्रबंधकारिणी समिति के अंतर्गत एक वैकेंसी, इसकी लास्ट डेट तीस October है। इसके अंतर्गत वैकेंसी पद कौन कौन से हैं, कंप्यूटर ऑपरेटर के पद हैं, तो आप उसको जाके चेक कर सकते हैं। वो है स्नातक के लिए और यह है टेंथ पास के लिए, यानी के लिए कृषि विश्वविद्यालय जबलपुर के लिए। इसकी लास्ट डेट है बीस नवंबर दो हज़ार तेईस। किसके पदों पर वैकेंसी है? तो दोस्तों ड्राइवर के पदों पर वैकेंसी है। कुल पद कितने हैं? पंद्रह पद है। अभी किसी को इसके बारे में नॉलेज नहीं है क्योंकि ज़्यादातर फॉर्म इसके बारे में अपडेट नहीं कर पाते हैं, तो आप चुपके से इस फॉर्म को अप्लाई कीजिए और पा लीजिए जॉब। ये दोस्तों पुरुष और महिला दोनों के लिए वैकेंसी है। साथ ही इसके अंतर्गत टेंथ पास के साथ ड्राइविंग लाइसेंस मांगा गया है। तो दोस्तों जॉब अच्छी लगी होगी। जय हिंद, जय भारत।